असलाम अलेक्म and welcome to creative wapar and welcome to day one of 21 day python learning challenge और दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम python को setup करना सीखेंगे क्या हम python को setup किस तरह से करते हैं, install किस तरह से करते हैं और first program किस तरह से लिखते हैं दोस्तो इस वीडियो के अंदर जितने भी मैं आपको step बताऊँगा आप इसको साथ साथ फालो करते जाओ, चाहे आप एक दफार वीडियो देख के फिर उसके बाद फालो अलांग कर लो, ताकि आप जितने भी इसके कंसेप्ट हैं, वो आपके जिन में रहें, जितने भी स्टैप्स हैं, वो आपको याद हो जाएं, इसके मैं जितनी भी कोड़ लिखने के हमारे पास बहुत से तरीकी हैं, इन में से हम दो को डिसकास करेंगे, पहला तरीका हम देखेंगे कि हम किस तरह से पाइथन को अपने कंप्यूटर के अंदर इंस्टाल करके सैट अप कर सकते हैं, साम टाइम हमारे पास इंटरनेट चाल रहा होता है, नही अपना काम किसी को चेक करवाना चाहती है, या हम पाइथन को इंस्टाल रही नहीं करना चाहते हैं, कोई भी वज़ा हो सकती है, तो आप इसे ऑनलाइन किस तरह से लिख सकते हैं, तो मैं दोनों तरीके आपको कंप्लेटली सिखाओंगा, सबसे पहले हम तरीका देखेंगे किस तरह से इसे अपने लोकल कंप्योटर कांदर इंस्टाल कर सकते हैं, लोकल कंप्योटर कांदर इंस्टाल करने के लिए ये आपने VS Code को इंस्टाल कर लeना है, मैं बिलकुल आपको इज़ी मैθल बता रहा हूँ, जो आप जैसे करोगे, उसी वक्त ही आपकी यहlu पाइथ है तो आप मैक वाले को इन्सट कर लगार और है उबंटू कर लो अगर आपका विंड्र वाले को क्लिक करके डाउन लूड करो जब आपका व्यस डाउन सूर्म कर लेंना है इसको आपने थे ऐस्ट नेस्ट नेच्ट काईगी मैंने इसको आर एड यूपन किया हुए यहां पे तो आपके बस कुछ इस तरह की लोग काईगी इसकी तो आपने खाले फोल्डर क्रियेट करना है डिस्क टॉप के उपर का लो या किसी और फोल्डर स्ट्रक्चर के अंदर का लो यहां पे आप नियू फोल्डर और ह हमारा चूंकि तुट्टी वान डेज मतलब 21 डेज चालाइज मैं लिकूंगा 21 डेज पाइफन आप कोई भी नाम राख सकते हूँ फिर इसको आपने ड्रैक करके अपने जो फोल्डर है उसके अंदर ऊपन का लेना है जो आपका वी स कोड है उसके अदर आपने ऊपर कर ले दाथर इसको आपने क्लिक करने के बाद मैं इसको थोड़ा सा बड़ी स्क्रीन के उपर कर लेता हूं साथ जूम भी कर देता हूं ताकि आपको चीज अच्छी से नज़र आए फिर उसके बाद यह आपको पस एक्स्टेंशन आ रही है इने एक्स्टेंशन पर जाना है और यह यहां पर क्रियेट करनी है यहां फस्ट फाइल क्रियेट करो मैं इसको लिख देता हूं डे वन डॉट पी वाई जब दि आपने पाइफन के साथ कोडिंग लिखनी है ना तो आपने एंड पर लिखना है पी वाई फाइल एक्सेंशन होगी पी वाई अगर हम जिस तरह से ज ना ता यहां देवन जो और रिखना है और नामम रखना चाहओ नाम डॉट ली आप के वाई है लिखना के साथ कोड़ लिखेंगे लिखेंगे और आपके फाइल होगी यहां पर यह की पर चीज़ से चाल यहां प्रफेक्ट होगी आपके आपने simply यहां पे लिखते हैं प्रिंट और प्रिंट के बाद आपने लिख देना है यहां पे हैलो वार्ड एलो वार्ड लखो यह जो भी लिख दो save किया save करने के बाद इस फाइल को आपने run करना है यहां पे और आपके पास cmd के अंदर अगर यह प्रोग्राम लेक्ट किया जाता है इसका मतलब है कि आपकी Python ready to use है हमें इसको setup किया है और इसको एक दफ़ा गिया run कर लेते हैं बगर यह automated design हो रहा है यह आ गया Hello Word और यहां से आपकी ओई और है चेक करना गिट पैश करना चाओ CMD करना चाओ कुछ भी करना चाओ कर सकते हो तो जो हमने यहां पे उपर message लिखा वो मेरे पास नीचे print हो गया मैं यहां पे लिख देता हूँ लिख देता हूँ Hello Barber तो मेरे पर यहां पर प्रोग्राम चेंज भी हो जाएगा यहां पे save करूँगा save करने के बाद जास स्कोरान करूँगा मेरे पास आगया Hello Barber तो आपकी Python सेट अप होगी सेट अप होने के बाद आपने पहला प्रोग्राम भी लिख लिया यह था हमारा पहला तरीका जिसके मदद से हम locally अपने computer के अंदर इसको सेट अप कर सकते हैं अब दूसरा तरीका हम देखते हैं दूसरों दूसरा तरीका भी हमारे पास बहुत असान है सिंबल यह आपने इस website के उपर आजाना है replet.com और अगर आप इसको first time अपन करोगे आपके बास कुछ इस तरह का interface आएगा इस तरह का interface आएगा आपने यहां पर बटन आपको नजरा रहा है yellow वाला sign up for free इसके उपर आपने क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आप अपना google account स्लेक कर लो, github की profile कर लो जो मर्ज़ आप स्लेक करना चाओ आपके उपर है आपके पास इस तरह का ही आएगा आपके पास लिख आओगा वैलकम टू रैपलिट नेम आपने देना है लास्ट नेम देना है और यहां पर आपके पास आ रहा हो मच सॉफ्टर क्रियेशन मतलब experience आपका कितना है तो आप यहांपे beginner, intermediate जो भी लिखना चाहो beginner मैंने कार दिया था फिर यहांपे मेरे पास आपका plan कौन सा है तो मैंने इसको personal लिख कर दिया था आप इनमें से कोई भी कर सकते हो लेकिन मैं आप और beginner और personal कार लू फिर आपका second जो window है उस तरह किया गी कि आप इंसे कौन सा plan लेना चाहते हो एक है कि आप 10 dollar per month या free वाला या 40 dollar per month तो मैंने कौन सा किया मैंने किया free वाला उसके बाद मैंने फिर इसको next किया next करने के बाद आपके बाद यहांपे आ गया पाइफन के अंदर code लिखना चाहते हो next js के अंदर लिखना चाहते हो python disk code board के अंदर HTML CSR java ship के अंदर node js के अंदर या personal portfolio को template लेना चाहते हो तो मैंने इसको python को select करके फिर इसको click कर दिया याप इसको click किया फिर मेरे पास यह वाले window आ गी याप अपनी file का नाम दो तो मैंने my first file दिया आप इसको index देना चाहो main देना चाहो जो भी देना चाहो फिर उसके बाद आप यहाप description देनी है तो ठीक है मैं तो कभी description नहीं दी अगर देनी है आपनो देलो उसके बाद use template मैंने use template को पर click किया जैसे use template को पर click किया मेरे पास इस तरह की window open होगी आपके पास भी same इस तरह की window open हो जाएगी और यहाप मेरी file का name है main.py और यह मैंने जो folder करना में लिखा था my first तो वो मेरे पास यहां पर my first भी आ गया अब इसके अंदर भी हम same वही वाली command लिखेंगे यहां पर हम लिखेंगे print और यहां हम लिखेंगे hello world hello world और इसको save किया save करने के बाद बलकि इसको ना save करने की ज़रत नहीं होती है इसको auto save कर देता है फिर इसको यहां पर run करोगे तो आपके पास यहां पर आपकी कमार जो आ जाएगी तो यह जो मैंने program वहां पर लिखा उसने same program मुझे यहां पर print और करवा के दे दिया अगर इसको आप मैं कर दूंगा hello barber जिससे मैंने VS code के अंदर किया आप इसको save करेंगे तो again मिरे पास आ जाएगा hello barber यहां पर first command मेरी आगी hello world second मेरी मिरे पास आगया hello barber क्या आपकी पहले तरी ने बता रहा हूं ताके आप लोग आप बिल्कुल flow के अंदर code लिख सको I hope आपको समझाई होगी कि हम किस तरह से python को start I hope आपको समझाई होगी कि हम किस तरह से python को setup कर सकते हैं और setup करने के बाद पहला program लिख सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छे लगी वीडियो क आपके निये लापसस